हालो मैं डियर फ्रेंड्स मैं प्रवीन कुमार पीके सर केमिस्ट्री लेक्चर आप सभी काप एक्स कलासेस के डिजिटल प्लेटफर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं देखिए दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक नया लेक्चर जो अपन नया टॉपिक जो नया चप् करेंगे वह है आपके पास में इन और्गेनिक केमिस्ट्री से आपका है पी ब्लोक ओके पी ब्लोक आपने स्टार्ट करें दोस्तों यह आपके पास में बड़ा ही इंपॉर्टन चप्टर है और एक लेंदी चप्टर है इन और्गेनिक केमिस्ट्री का और काफी सारे बच् exam के लिए very very important topic और सारे topic ही important रहेंगे इसके पूरा chapter एक तरह से कह सकते हैं कि important है देखीगा इसका कुछ जो part है वो हम 11th class में पढ़ चुके हैं जो कुछ अभी है अपन बात करेंगे उसके बारे में discuss कर लेंगे कि क्या हमने 11th में पढ़ा है और इसका जो remaining part जो 11th में हमने नहीं पढ़ा वह हम 12th class में पढ़ाएंगे तो बड़ा ही important है और बिल्कुल 100% एक भी question ऐसा नहीं होगा कि तुम बिल्कुल easy way में नहीं कर पाओ बिल्कुल आसानी से चुटकियों में questions कर लेंगे लेकिन इससे पहले आप लोग चाहते हैं कि यह बिल्कुल आपका sound हो जाए और जो सबसे चाहते हैं कि आप लोग बिल्कुल खिलाडी बन जाएं तो फटा-फट शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए का session को क्योंकि बड़ा ही important है सभी को अड़ोसी पड़ोसी दोस्तों सबको लेके आजाए फटा-फट जल्दी सबको शेयर करोबे जब तक शेयर नहीं करोगे मजा नहीं आएगा है क्योंकि माहोल बनेगा नहीं जब तक कैसे करेक्ट पाएंगे आप लो आप लोग चाते हैं ना इसा सब कुछ कि आप और मैं दोनों अपन मिल करके इस चीज को इस chapter को इस chemistry को आपका एकदम बिल्कुल sound और एक perfectly इसको बनाएं ओके तो देखीगा start करते हैं दोस्तों कर दिया सभी ने like और share good देखीगा पी ब्लोक start कर रहे हैं दोस्तों सबसे पह ऐसा miss कर दिया है skip कर दिया है उस lecture को तो आज भी वो YouTube हमारे चैनल पर available है आप लोग जा के उसको देख सकते हैं जिसमें हमने S ब्लोक, P ब्लोक, D ब्लोक और F ब्लोक को separately वहाँ individually वहाँ उनको देखा है उनको पूरा explain किया है with trick के साथ with trick के साथ और वो भी in individually अगर इनकी ब पास आजाएगी और यह पूरी टेबल मैंने आपको दे रखी है आपके पास में lectures में available है last जो भी आप पीछे के lectures देखेंगे उनमें मिल जाएगा अगर किसी ने miss कर दिया तो आज ही जाके उनको देख लीजिएगा ओके आप दोस्तों आज हम बात करने वाले पी ब्लोक की देखेंगा S हम 11 में पढ़ चुके है P का कुछ पार्ट 11 में पढ़ा है P आज उसको 12 में complete कर लेंगे और D and F आपन पढ़ी चुके है 12 क्लास में अपने lecture आपको करवाया ही है ओके देखेंगा हम start करेंगे आपके पास में P ब्लोक ओके लीजिएगा दोस्तों P ब्लोक में द होगे ओके देखेंगा simply है अपन क्या सकते है the elements in which last electron electron enter कर रहा है last electron enter in P sub shell P sub shell में आपका last electron enter करेगा ठीक है दोस्तों अपन ऐसे भी कह सकते है the elements in which last electron fall into the P sub shell जो आपके पास में है P sub shell में करेगा during electronic configuration during electronic configuration ok electronic configuration are known as P block element P block elements ok clear हो गया good देखें बिलकुल सिम्पल से definition है कि last electron जिनका P sub shell में आपके पास फिल किया जाता है enter होता है या fall होता है उसमें उसी को उन elements को हम कहते है P block element विलकुल सिम्पल साथ है दोस्तों कहीं कोई if and but वाली condition बात ही नहीं है यहाँ पे तो second important point देखेंगा इनके लिए क्या रहेगा second important point देखेंगे यह कहां present है आपको दिमाग में आ जाए कि सर यह present कहां आउंगे ठीक है तो इसके regarding आप किस तरह से कर पाएंगे देखेंगा दोस्तों यह जो है आपके पास में predictable की अगर मैं बात करूँ तो उसमें जो आपके पास में 18 जो total group है उस 18 ग्रूप में से यह जो element है आपके दोस्तों यह जो आपके elements है पीवलोक element यह 13 to 18 ग्रूप में क्या है present है ओके तो यहाँ हम कहेंगे दोस्तों आपके पास में यह जो है आपके पास 13 to 18 group में present है these elements are present in यहाँ पे आपके सकते हैं दोस्तों देखेगा हए थीस il daarम है थीलिघग गो कु頸ेके दोस्तों यह जो अपके लियम्तv没有 पीलja ग्रूप कर दोस्तों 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 यह जो प्रूण ग्रूफ आपके सटों दोस्तों है दोस्तों यह जो है आपके पास में प्रियोडिक्ट टेबल में क्या है 13 to 18 ग्रूप में प्रेजन्ट है यह आपके पास में 13 to 18 ग्रूप में प्रेजन्ट है clear very important हो गया ओके दोस्तों देखेगा अब मैं बात करूँ यहाँ पे इनके अंदर बहुत इंट्रेस्टिंग वाए में दोस्तों अपन इसको complete करेंगे आपके लोग चिंता नहीं कीजिए बिल्कुल भी टेंशन मतले है देखेए दोस्तों अगर मैं यहाँ पे देखना चाहू इसमें next जो important point है इसके लिए इसमें metal भी है देखेएगा दोस्तों इनमें metals भी है metalloid भी है और non metal भी है ओके यह भी ध्यान रखना आपको इनमें metal भी present है non metal भी present है और इनमें क्या present है दोस्तों यहाँ पे non metal के साथ यहाँ कहते हैं metaloids भी यहाँ present है और noble gases भी यहाँ present है ठीक है यह भी देखेए ध्यान रखेगा दोस्तों इनका जो group 18 है इनका जो group 18 जो group है वो noble gases से related है group 18 में क्या present है यहाँ पे noble gas present है ओके और देखेगा दोस्तों यह जो है आपके पास में यह जो पी ब्लोक है electronic configuration को लेकर के अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपसे तो देखेगा जो इनका electronic configuration है दोस्तों नॉर्मली यह जो क्या रहेगा आपके पास में यह आपके पास में होगा देखेगा यह जो है आपके पास में यहाँ अगर अपन बात करें तो यह आपके पास में है 13 ओके यह आपका 13 ग्रूप हो गया तो यहाँ पे इस तरह से हम इसको शेप में इसको यहाँ पे mention कर लेते हैं यह लीजिएगा सब सब पहले हम यहाँ पे यह आपका जो है ब्लोक इसको complete करते हैं ओके clear good देखेगा दोस्तों यहाँ पे किस तरह से आप इसको complete करेंगे यह आ आपके पास में हो गया 13 ओके देखेगा दोस्तों next जो आपके पास में है यह आपके पास में हो गया 14 ओके यह आपके पास में देखिएगा, यह आपके पास में 15, आपका 15 ग्रूप हो गया, यह आपके पास में 16 ग्रूप हो गया, यह ले लिजीगा 16, 16 हो गया, यह आपके पास में 17 ग्रूप हो गया, दोस्तों, 17 हो गया, और देखीगा यह आपके पास में यहाँ पर बात करें तो यह आपका 18 जो है आपके पास में 18 गुरूप हो गया तो ले लिजीगा यह आपके पास में हो गया 18 यहाँ पर यह अपने पास में है 18 गुरूप की बात कर रहा अपन क्लियर दोस्तों यह आपके पास में हो गया 18th ग्रूप ओके क्लियर है गुड़ देखिएगा दोस्तों यह जो है आपके पास में यहाँ पर 18 ग्रूप हो गया कि क्लियर देखिएगा यहां पर अगर आपन देखना चाहें दोस्तों आपके पास में इस तरह से आपके पास में है 18 गुरुप की बात चल रही है तो 18 गुरुप में आपन इस तरह से इसको 18 आप लोग जानते हैं जो लास्ट आपके पास में है इस तरह से राइट क्लियर य आपका helium present होता है ना उसकी बात कर रहा है ओके clear हो गया यह आपके पास में helium present हो गया इसमें ओके अब देखेगा दोस्तों यहाँ पे हम इसको periods में इस तरह से यहाँ पे divide करेंगे देखें किस तरह से यह आपके पास में हो गया ओके देखेगा यहाँ पे बात करूँ मैं तो यह आपके पास में इस तरह से ओके लेजेगा दोस्तों यह आपका हो गया देखेगा अगर आपन देखना चाहें इसमें तो यह अपने पास है फर्स्ट के सेकेंड जो आपका period रहेगा सेकेंड ओके यह आपके पास में हो गया सेकेंड पीरेड क्लियर दोस्तों सेकेंड पीरेड हो गया ओके देखेगा इसी टाइप में दोस्तों आपन बात करें यहाँ पर यह आपके पास में सेकेंड हो यहां पर यह अपना और फॉर्थ हो जाएगा ओकी देखिए दोस्तों यह आपके पास पर फिप्ट और सेक्स्थ आपको यहां पर जो करना है ना को फिप्ट और सेक्स्थ को भी अपन बना देते हैं यह लेने जीगा है इस तरह से पहले आपने पूरा ग्रुप जो है इस तरह से पूरे ग्रुप को अपने बना लिया और राइट क्लियर है ओके देखिए दोस्तों यहां पर यह जो है आपके पास में हो गया clear, okay अब देखें दोस्तों, यहाँ अगर अगर आपन देखना चाहें तो इसमें आपके पास में देखें क्या present है यहाँ पे आपके पास में group कौन सा है यह आपका group जो है, यह है 13 यहाँ पे अपन ने mention कर दिया यह आपका 13 group है, यह ले लिजिए यह आपके पास में 14 है 15 group है 16, 17 और यह आपके पास में 18 clear है, यह आपका P block है ना ओके, देखेगा elements को लेकर बात करें तो सबसे पहले यहाँ आप लोग जानते हैं boron, carbon, nitrogen oxygen fluorine, neon clear और यहाँ आपके पास helium है दोस्तों okay, clear है देखेगा, यहाँ भी आप बहुत easy way में कर पाएंगे लीजिएगा दोस्तों आपके पास में देखेगा, इस तरह से अपन यहाँ पर आपन कह सकते हैं देखेगा, क्या, की आपके पास में हो गया दोस्तों देखेगा पैंगन, आलू, गाजर okay in थेला right clear है दोस्तों आपके पास में बैंगन, आलू, गाजर in थेला, ओके, और देखेगा दोस्तों, यहाँ पर अगर आपन देखना चाहें तो यह आपके पास में इस तरह से कुछ elements को लेकर आपन बात करें, तो यह आपके पास में हो गया लेजिएगा, देखेगा दोस्तों, यह जो है आपके पास में इस तरह से यहाँ पन क्या सकते हैं कहे, सीता, जी, सुनो, प्रभु कहे, सीता, जी, सुनो, प्रभु यह आपके पास में हो गया, आपका 14 तीन ओके देखेगा नेपाल पाकिस्तान ओस्ट्रेलिया सब याद रखने के लिए है एक एंटरेटेंट के लिए इस तरह से बाते हैं ने बिखारी या बिके ओके देखेगा यहां पर ओल्ड style से टीपो old style से टीपो clear है दोस्तों ओके देखेगा यह जो है आपके पास में यहां पर फिर कल बहार आई अंटी फिर कल बहार आई अंटी हर बजन नहरा अगर कर कार्थिक जीरो रन पर आउट ओके clear है दोस्तों यह देखी का हम बात कर रहते है आपके पास में यह जो है आपका period को लेकर अगर बात करना चाहेंगे तो यह first आपका period था first यहां पर यहां पर यह हो गया अपना first period यह था second यह third fourth then fifth sixth seventh भी है दोस्तों लेकिन यह अपने जो manly जो अपने usable रहेंगे यहां पर उनके बारे में बात कर रहा है ओके यह आपके पास में period से related चीज़ेंगे ठीक है यह आपके पास में periods होगे ओके clear होगे दोस्तों आप देखीगा दोस्तों यहां पर आप लोग बात करें तो इस condition में तो आपके पास में क्या होगे यहां पर देखीगा यह जो आपके पास पर period जो है आपने complete तो कर लिए ठीक है अच्छी बात है अब इसमें जो है सबसे मैन बात जो आपके पास में है देखीगा यहां पर यह हम यहां पर note करें point को देखे क्या रहेगा यहां पर कि boron carbon nitrogen oxygen fluorine neon जो आपके पास में है इनके numbers के लिए अगर आप देखना चाहिए atomic number के लिए तो यह भी हम ध्यान में रखेंगे देखीगा atomic number की साथ साथ में बात कर लेते हैं दोस्तों देखीगा atomic number को लेकर के बात करना चाहेंगे अगर मैं बात प्रूब तो यह आपके पास में हो गया बोरण जो है आपके पास में 5th, 6th, 7th राइट यह आपका हो गया 8, 9 और यह हो गया 10 और यह आपके पास में है 2 ओके देखीगा दोस्तों यह भी इतना typical नहीं है क्योंकि मैंने आपको पुरे trick वाली जो आपके पास म बता रखा है यहां भी आप लोग देख सकते हैं क्योंकि पहर जो फर्स्ट सेल है यहां पर यह जो difference आप लोग पढ़ चुक है यह आपने पढ़ा है 11th में भी आपके पास में 10th में भी कि फर्स्ट सेल में 2,1 पर फिर 8 आपके पास 18, 18, 32 इस तरह से है यहां जो difference है यह दोस्तों देखिए फर्स्ट जो आपके पास में है यहां पर 2 हो गया अब इसमें difference की बात करूँ यहां पर तो यह जो आपके पास में difference है इसमें यह हो गया आपके पास में 8 का 2 प्लस 8 क्या हो गया अपने पास में 10 अब देखिए 10 प्लस अगें आपके पास में 8 तो आपक okay then again देखिएगा यहां पर 18 एड़ करेंगे आप तो आपके पास में कितना हो जाएगा दोस्तों यह आपके पास में हो जाएगा 54 यह लिजिए 54 और आप 32 एड़ करेंगे लास्ट में यहां पर डिफरेंस है 32 एड़ करेंगे यह हो जाएगा 86 okay इस तरह से भी आप इसको ध्या हो गया यह आपके पास में 13 हो गया अगेन आप देखिएगा 36 35 इस तरह से start कर सकते हैं यह 31 यह आपका 32 33 34 35 और 36 okay इस तरह से आपके पास हो गया यह आपके पास में 49 था 50 okay देखिए 51 यह आपके पास हो जाएगा 52 53 54 हो गया ओके देखिएगा दोस्तों यह अगर आपन देखना चाहिए तो यह आपके पास में है 81 82 83 84 और आपके पास हो गया 85 clear है यह आपका complete क्या हो गया P block हो गया, दोस्तों आपके पास में क्या हो गया, यह आपके पास में P block हो गया, clear है आपको, अब देखिए यहाँ जो आपको P block नजर आ रहा है दोस्तों, इसके अंदर देखिएगा, यहाँ पे, मैं कुछ elements की आप से यहाँ पर बात करना चाहूँगा, लेजिएगा, सब से आपके पास में यहाँ पर है यहाँ पर आई एन इंडियम जो आपको नजर आ रहा है टेलूरियम जो आपको यहाँ पर देखेगा है इंडियम ओके तो यह आपको देखेगा यहाँ पर गर्थ हेलियम आपको बात करें यह जो आपको नजर आ रहा है यहाँ देखेगा दोस्त यह आपके पास में देखिएगा यह आपके पास में है पीबी हो गया ओके देखिएगा दोस्तों यह जो है आपके पास में बिस्मित है यहाँ पर यह आपके पास में हो गया बिस्मित हो गया क्लियर है आपको देख पा रहे हैं तो यहाँ पर यह जो आपके पास में है देख है क्या आपके पास में यह मैटल है आपके पास में ओके और देखिए इनके बारे में हम डिसकस करें यहां पर यह जो है आपके पास में इस तरह से देखिएगा यहां पर यलो से जो मैं रिपर्जेंट कर रहा हूं यहां पर जैसे आपके पास में दोस्तों आपके पास में है बोरोन है ओके देखेगा यहां पे SI है ZE है Zirminium है ओके आपके पास में ES है SB है clear है ओके दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं कि यह जो इस तरह से आपके पास में है देखेगा बोरोन है आपके पास में यह आपके पास में सिलीकन है जार्मेनियम है औरसनिक है आपके पास एंटीमनी है यह जो आपके पास में है B, SI, G, E आपके पास AS, SB clear है यह आपके पास में देखेगा यहां पे बात करना चाहें तो आपके पास में यह आपका देखिए दोस्तों जैसे टाइलूरियम है आपके पास ओके, clear है आपको, तो यह सभी आपके क्या है, non-metals में, यह क्या है आपके पास में, sorry, यह आपका आपके पास में दोस्तों यह आपके क्या है नोन मैटल और अपन बात करना चाहिए तो सभी यहाँ पर ध्यान दखना है आपके पास में घ्राइं भी प्रेजन्ट है इसरह प्रीज प्रेजन्ट है उरह आपके पास में इस ग्रूप के अंदर 가지 इतने भी element present है उनमें कुछ element आपके दोस्तों यहां पे metal की form है कुछ आपके पास में metaloids है कुछ वहां पर अपन कह सकते हैं आपके पास में non metal है clear होगे आपको तो दोस्तों इस तरह से देखिएगा आपको अगर आपन यहां पर बात करें तो यह जो आपके पास में देखिएगा यहां पर यह जो आपके पास में metal और अपने यहां पर non-metal तीनों को यहां पर इंडिज्वली आप से डिस्कस किया है आप लोग ध्यान रखेंगे इस चीज का कि इसमें तीनों तरह के elements हैं तीनों तरह के यहां पर present है जो metal की form में भी होंगे metaloid भी होंगे और non-metal भी होंगे clear हो गया ओके आप देखिए दोस्तों हम यहां पर बात करें आप से कि यह जो है आपके पास में यह जो आपका 18 ग्रूप है यह आपके पास में noble gas है clear देखिएगा इसका regarding मैं यहां पर कुछ especially जो point है उनको mention करना चाहूँगा यहां पर दोस्त देखिएगा इनको अपन bridge element भी बोलते हैं दोस्तों इनको क्या बोलते हैं इनको bridge element भी बोले जाता है क्योंकि यह bridge का काम करते हैं किस किस के बीच में यह bridge किस के बीच में बनाते हैं देखिएगा दोस्तों यह जो आपके पास में है यहां पर यह आपका हो गया देखिएग का हैलोजन ओके हैलोजन और देखिए इसको अपन प्रियोडिक टेबिल को इस तरह से करें ठीक है इस तरह इस सेप में आप लीजिएगा तो यहां आपके पास हैलोजन है देन उधर के सरफ आप बात करें तो एस ब्लोग जो स्टार्ट होगा ना उधर से वह आपके पास में होगा तो आपन कह सकते हैं जो आपके पास में फर्स्ट जो आपके पास में ग्रूप है उसमें क्या प्रेजंट आपके पास में आप लोग जानते है अलकलाइन मेटल है तो आपन कह सकते हैं दोस्तों एलकलाइन जो आपके पास में मेटल है या एलकलाइन जो आपके पास म गुरुप है S-Block का और यह जो हैलोजन है, इनके बीच में आपके पास में नॉबल गैसे प्रसेंट है, इनके बीच में क्या कर रहा है, यह ब्रिज का काम कर रहे है, किस-किस के बीच में काम करता है, हैलोजन और हैलोजन एंड ओके देखिएगा between हैलोजन एंड आपके पास में है यहाँ पर दोस्तों आपन कह सकते हैं alkaline metal clear हो गया ओके देखिएगा दोस्तों यह जो है आपके पास में यहाँ पर यह आपके पास में है boron family clear है यह आपके पास में है boron family ओके यहाँ पर आपन कहेंगे यह दोस्तों आपके पास में है boron family ओके और दोस्तों यह जो है आपके पास में यह आपके पास में है carbon family ओके दोस्तों यह जो है आपके पास यह आपके पास में है निकोजन निकोजन भी बोलते हैं दोस्तों इनको और देखेगा दोस्तों यहां पर यह जो है इसको नाइट्रोजन फैमिली भी बोलते हैं नाइट्रोजन फैमिली है ओके दोस्तों इसको पिक्टोजन आप पढ़ें हैं यहां पर देख रहे हैं लेकिन इसको निक्टोजन ही कहते है पी जो है साइलेंट रहता दोस्तों इसको निकोजन इसलिए कहते हैं दोस्तों यह जो नाइट्रोजन है इसका मीन जो है यहां पर ग्रिक लेंग्वेज है आपकी पास में जिसका मीन होता है यहां पे पिंग जिसका मीन है यहां पे चोकिंग से मीन है चोक कर दाता है ना चोकिंग को अपन कहता है यहां पे पिक्टोजन या फिर जिसको अपन निक्टोजन यह पी साइलेंट रहता है ओके निक्टोजन से नि चल्कुजन फैमिली है चल्कुजन इसलिए बोलेंगे दोस्तों ये जो है देखेगा ओर्स बनाते हैं क्या बनाते हैं और दोस्तों ये जो है आपके पास में यहां पर इसको हम कहेंगे आपके पास में हैलोजन फैमिली है ये हैलोजन फैमिली है इनको हम हैलोजन फैमिली इस के पास में है जो आपके पास one, two, three, four, five और six आपके पास प्रेजेंट है okay देखेगा दोस्तो यह जो है आपके पास में 13 और 14 ग्रूप की बात कुरूं तो यह हमने 11th क्लास में पढ़ ला था okay clear हो गया यह हमने दोस्तों यहां पे देख् हीगा 11th class में पढ़ लिया, ओके, clear है, और देखिए दोस्तों ये जो आपके पास में, 15, 16, 17 और 18 जो है आपके पास में, ये जो आपके पास में, यहां पे जो आपके पास group present है, ठीक है, ये जो आपके पास group present है, 18 group तक की बात करें दोस्तों, यह हम 12th class में पढ़ेंगे यह आपके 12th class से related है ठीक है 15th to 18th group जो आपके पास में है यह आपके 12th class में है और यह आपके 11th में थे जो 11th में हम 13 और 14 को complete कर चुके हैं दोस्तों देखेगा यहाँ पर अगर आपन देखना चाहें यह जो नॉबल गेसें हैं आपके पास में यह जिनको ब्रिज अलिमेंट भी बोलता है हैलोजन और जो आपके पास में alkaline metal उपके बीच में ब्रिज का काम करता है यह जो है आपके पास में इनका octate जो है दोस्तों यहाँ पर octate को लेकर अगर मैं बात करना चाहूं तो octate क्या रहता इनका complete रहता है ओके clear है और दोस्तों देखिए काई साथ ही यहाँ पर देखना चाहिए इनकी जो valence ही है यह भी आपको पता है कि 0 होगी Nanalakton लेंगे बात करें यहाँ पर तो वो आपको बता है यहाँ पे इनका configuration यह भी आप लोग चानते हैं कि लूधन पर आपके बैब स्टीर चाहिए जो कि एक fulfilled है आपके पास में आपके पास में具 आप के यहाँ पर पास fulfilled orbit है, यानि कि आपन कह सकते हैं, यह आपका more stable है, clear, तो यहाँ पर यह जो electronic configuration आपको नजर आ रहा है, यह more stable है, ठीक है, more stable क्यों हैं दोस्तों, because fulfilled है, P orbit जो है, यहाँ पर fulfilled है, clear होगे आपके पास में, यह कुछ अपनने important point भी लिखते हैं, अब देखेगा दोस्तों, यहाँ आपन बात करना चाहें, इसके case में, क्या आप valence cell में, number of electron को, valence को देखना चाहें, या configuration को देखना चाहें, group में साथ-साथ यहीं पर, देखेगा किस तरह से आप इसको कर सकते हैं, लिजिएगा इसको थोड़ा सा अपने space के लिए इस तरह से एक बार adjust कर लेते हैं, जिससे आपको space मिल जाएगा, थोड़ा सा, यह लिजिएगा दोस्त यहाँ पर जो आपके पास में, थर्ड जो important जो आपके पास में रहेगा ना, इसके लिए आपन बात कर लेते हैं, clear, okay, देखेगा दोस्तों, इसको आपन यहाँ पर आपन ने यह जो है, इस तरह से यहाँ पर shift कर दिया, clear सभी को दिखाई दे रहा है, अच्छे से, देखेगा, valence cell electron, देखेगे दोस्तों, यहाँ पर valence cell electron की बात करेंगे आप, इसमें valence cell में कितने electron present होते हैं, यहाँ पर देखेगा, दोस्तों, बिल्कुल आसान से trick है, जो आपके पास में group है, उसका last digit आप देख लीज़ेगा, बिल्कुल simple सा, देखेगे, बिल्कुल trick स complete करेंगे, 3 electron, 13 है, तो 3 electron, 14 है, 4 electron, 15 है, 5 electron, 16 है, 6 electron, 17 है, 7 electron, 18 है, आपके पास में 8 electron, देखे, कितना आसान है, कर सकते हैं, ओके, देखेगा दोस्तों, first point अपना clear हुआ, second हम देखना चाहिए, यहाँ पर, देखेगा दोस्तों, यहाँ पर, तो, electronic configuration का point अगर आप लोग आ रहे हैं, तो, देखे, किस तरह से आप इसको कर पाएंगे, electronic configuration क्या रहता है, इस group के लिए, electronic configuration की बात कर रहे हैं, दोस्तों, clear, okay, देखेगा, दोस्तों, यहाँ पर, electronic configuration को लेकर के, मैं बात करना चाहूँ, आप से, तो, आप इस तरह से कर पाएंगे, देखेगा, यह गया, दोस्तों, लेजिए, Ns2, okay, Ns2, okay, Np, यहाँ पर कहेंगे, Np1, right, क्योंकि यहाँ पर देखे, आप P1 रहेगा, यह जो है, आपके पास में, इनके लिए रहेगा, Ns2, Np2, okay, यहाँ रहेगा, आपका Ns2, Np3, clear, यह जो है आपके पास में, देखना दोस्तों, यह very important आपके पास में, यह जो Ns2, Np3 है, यह भी आपके पास extra stable है, electronic configuration जो है आपका, because यह half field है, क्या है आपके पास में, half field है, right, देखेगा, यहाँ पर अगर देखना चाहें अपन, यह आपका हो जाएगा, Ns2, Np4, okay, यह आपके पास में, Ns2, Np5, clear, और दोस्तों, यह आपका रहेगा, Ns2, Np6, clear है आपके पास में, Ns2, आपके पास में, क्या रहेगा, Np6, देखेगे दोस्तों, यह जो है आपके पास में, यहाँ पर अगर मैं, oxidation state या yavalancy factor से लेकर, yavalancy oxidation number को लेकर के मैं बात करूं, oxidation state को लेकर के बात करूं, या यहां जो valency रहेगी आपके पास में, यह आपके पास में देखेगा, यहां पर आपको देखने को मिलेगी, 3, ओके और देखेगा, यह by 1 नहीं है दोस्तों, 3 और 1, अब लिक है यहां पर ध्यान रखना आप इस इसका, 3 भी और 1 भी, यह दो अलग-अलग कैसा है, इसके बारे जेगी, 0, ओके, यह जो आपके पास variation आ रहा है न दोस्तों, यह जो valency में variation आपको देखने को मिल रहा है, यह किसके presence में, यहां पर inert pair effect, यहां पर, यह आपने 11 पर पढ़ा है, inert pair effect, फिर भी मैं एक बार, क्योंकि important है, इसको revise करवा दूँँ, आप चिंता मत कीजिए दोस् inert, क्या-क्या, यहां पर क्या man rule रहेगा, इस inert pair effect का, तो यह था आपके पास में, दोस्तों, आपके पास completely, अगर मैं बात करना चाहूं, आपसे आपका जो P block है, यह आपका P block है, जिसके अंदर आपके पास में metal भी है, ठीक है, आप लोग देख पार है, दोस्तों, आपके पास में metaloid भी present है, और आपके पास में दोस्तों, इसमें क्या present है, आपके पास में non metal भी present है, clear है, ओके, अब देखीगा, हम बात करते हैं, यहां पर next जो आपका point रहेगा, देखीगा दोस्तों, inert pair effect, जो आपने यहां पर कहा है, inert pair effect की बात कर रहे है, उसके बारे में हम discuss क करना चाहेंगे, clear उसको हम discuss करते हैं, कि आपका जो inert pair effect है, यह क्या है, ओके, तो देखीगा दोस्तों, यहां आपने जो P block है, आपका completely देखा है, जिसमें आपके पास में metal भी present है, यह जो है, देखीगा, यह आपने पास में, जो blue color से है, आपने इसको, जो sky blue color से represent किया है, A, L, Z, A, I, N, आपके इंडियम, थेलियम, S, N, T, P, V, L, D, B, I, B, Smith, यह जो आपके पास में है, पॉलेनियम, यह आपके पास में क्या है, metal है, और जो हमने yellow color से represent किया, जिनको देख पार है, आप B, boron, silicon, germanium, arsenic, S, B, antimony, tellurium, और यह आपके पास estetine है, यह आपका क्या हो दोस्तों, यह जो yellow color से है, आपके पास में, यह सभी आपके पास में क्या है, दोस्तों, यह आपके होगे कौन से, जो आपके पास, metaloid है, clear होगे आपको, और देखीगा, जो अपने यह आपके पास orange color से है, जिसको अपने represent कर रखा है, carbon, nitrogen, phosphorus है, oxygen है, sulfur है, देखीगा, यह आ non हो गया, जो orange color से आपको नजर आ रहे हैं, दोस्तों, यह सभी आपके पास में क्या होगे है, अपने, यह totally आपके पास में क्या होगे, आपका non metal में चला गया, यह सभी non metals होगे, clear है, और देखीए, यह जो helium है, यह इसको अपने different, अलगी रखा है, दोस्तों, यह 5, अब देखी 5, 5, यह जो आपको यहाँ पर 10, 15, 20, 25, 30 element आपको नजर आ रहे हैं, अब मैं कहूं कि यहाँ पर P block में, यह जो आपके पास, एक नीचे आपके पास में और भी है, P block के लिए, वो अलग बात करेंगे, लेकिन यह जो आपको 30 element, आपको 31 है, यह helium है, यह helium है, यह कुछ प्रियोडिक टेबल जो है, उसके exception रहे हैं, दोस्तों, उसके अंदर, क्योंकि जो helium जो है, आपके पास में, इसका जो last electron है, helium का जब आप configuration देखना चाहेंगे, दोस्तों, देखेगा, helium का जो configuration है, यह आपके पास में रहता है, 1S2, राइट, 1S2 है, तो last electron जो है, इसका यह S orbit में जा रहा है, S subcell में fill के जा रहा है, इसका रणा से S block element है, लेकिन इसको P की side में अपने रखा है, क्या-क्या conditions है, उनके बारे में अलग से बात करेंगे, ओके, अब दोस्तों, एक आप यह सबसे important जो है, यहाँ पे इसको देख लीजिएगा, क्या, कि यहाँ आप पे अपने जो यह इस तरह का, इस color में आपके पास जो भी elements रखे हैं, यह जो elements हैं आपके पास में, इसको में इस तरह से represent कर देता हूँ, जिससे आपको यह बहुत ही आपके लिए easy हो जाए, थोड़ा सा, लीजिएगा, इस shape में इसको represent कर देता हूँ, देखिगा दो ओके, clear, यह जो आपके पास में हैं, यह आपके पास में हैं, सभी metal हैं, okay, clear, okay, दोस्तों देखीगा, second यहाँ पर देखना चाहेंगे आप लोग, इस तरह से आपके पास में, इसको भी मैं बना देता हूँ, आपके पास में, थोड़ा easy हो जाए आपके लिए, यह जो हैं आ metal हैं, कौन से non-metal आपके पास में होंगे, आप बिल्कुल देखते ही आप बता सकों, कि यह जी चीज़े आपने discuss की, clear है यह point भी, तो देखेगा दोस्तों, यह जो है इस तरह से, यहाँ पर बात करना चाहें आपन, तो यह जो आपके पास में है, यह आपके पास में हो गया metal, जो आपके पास में इस color से, जो भी आपके पास element present, आपको represent किये हुए दोस्तों, यह इस color से जो आपके पास में elements, जो आपने represent कर रखे हैं दोस्तों, यह सभी आपके पास में हैं, ओके, यह आपके पास में होगे, आपके metal में, ओके, आप देखेगा दोस्तों, यहाँ यहाँ पर जो yellow color से है, यह आपके होगे metaloid यहाँ पर जो yellow color से represent किया आवाज इनको अपनने, यह आपके होगे metaloid होगे, clear है? Okay यह आपके metaloid है, okay clear और जो आपके पास और बैसे हैं, यह आपके पास में क्या है दोस्तों, यह non-metal में ध्यान रखिएगा यह नॉन मैटल में ओके आपके पास में है नॉन मैटल तो यहां पे आपने इनका इंडिकेट अपने इनको इंडिकेट कर दिया है अलग से जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं हो लोग बहुत इजी वे में आप कर सकें से इसको ओके क्लियर है देखिएगा यह आपके पास में तीनों से रिलेटेट चीज़ा आपने यहां पर देख लिए हैं दोस्तों अब दोस्तों देखिएगा यहां पर अपने डिसकस करना चाहिए इन तीनों पॉइंट पर लेकर के किस तरह से आप यहां पर डिसकस कर सकते हैं अब आप सेपरेटली इन चीज यह metals है, यह आपके पास metaloids है और यह आपके होगे non metal होगे, clear हो गया, अब दोस्तों बात करते हैं देखेगा, यहाँ पे atomic number भी साथ में आपने देख लिया, अब इनको naming को लेकर देखेगा, boron, aluminium, gallium, indium, thalium, carbon, silicon, germanium, tin और आपके पास में है lead, nitrogen, phosphorus, phosphorus, arsenic, यह आपके पास में हो गया दोस्तों, यह देखेगा antimony, यह आपके पास में हो गया bismuth, यहाँ पे देखेगा oxygen, sulfur, selenium, tellurium और आपके polynium है, fluorine, kludurine, bromine, iodine, estetine है, यह आपके पास में helium, neon, organ, krypton, genon और redon है, trick दोस्तों मैं यहाँ पे आपको mention नहीं करवा रहा है, य gaming, यह सब मैंने आपको last जो अपने trick वाले जो वीडियो अपने देखें, उसमें आपको complete करवा रहा है, आप लोग वहाँ से देख सकते, देखें, क्या है, बैंगन, आलू, गाजर, इन थेला, कहे, सिताजी, सुनो, प्रभु, नेपाल, पाकिस्तान, उस्टेलिया, सब बि introduction है, वो हम complete कर चुके है, यह 13, 14, 11th class में हम complete कर चुके थे, 15 to 18 जो group है, आपके पास 4 जो group है, 15, 16, 17, 18 जो आपके पास निकोजन है, या निक्टोजन है, आपके पास तैलकोजन है, है, हैलोजन है, और नॉबल गैसे है, इन के स्टेडी हम करेंगे, यहां पर, ओके, क्लियर है, तो दोस्तों देखेगा, हम स्टार्ट करते है, इसमें आपके पास में एक पॉइंट आ रहा है, जो सबसे मैं आपके पास में, कि इन आपके पास में, इसको डिसकस करते है, इसको डिसकस करता है, तैन हम हमारा चेप्टर जो है, फिप्टीन जो ग्रुप से स्टार्ट होगा, वहां पर अपन बात करें, यह एक जनरल इंट्रोड़क्शन मैंने आपको कंप्लीट इपी ब्लोग के बात कर लेते हैं जो बार-बार आपके पास में इनर्ट पेयर इफेक्ट ओके देखिए दोस्तों यह जो है इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या होता है बिल्कुल सिंपल सा है आपके पास में आप इसको किस तरह से कर पाएंगे इनर्ट पेयर इफेक्ट में लेजिएगा दोस्तों आपके पास में हो गया, inert pair effect में, सबसे first मैं यहाँ पे group 13 जो आपके पास में, boron है, aluminium है, gallium है, indium है, thelium है, ठीक है, इस से explain कर देतों next group में आप अपने आप से देख लेंगे, उससी को, देखीगा यहाँ पे, यह जो है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि atomic number 5 है, यहाँ 13 है, यहाँ आपके पास में 31 है, 49 है, यह आपके पास में 81 है, अब देखीगा दोस्तों, यह जो configuration की अगर मैं बात करूँ आप से, यहाँ पे electronic configuration को लेकर, तो यह भी आप बिलकुल आसानी से कर लेंगे, देखीगा दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को नजर भी आ इस तरह से NS2, NP1 आपके पास में रहे गया, यहाँ पे आप 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1, देखीए दोस्तों, यह भी मैं आपको inert pair effect इस तरह से आपको बता रहा हूँ, जिससे आप कभी नहीं भूल पाएंगा, और बिलकुल concept आपका 100% clear होगा, कि वाक्य में inert और जो pair है, right clear, और देखीएगा, 2P6, दोस्तों, ओके, यह आपके पास में है, देखीएगा, 2P6 हो गया, और फिर आपके पास हो गया, यहाँ पे अपने पास में, 3S2, लीजेगा, 3P, आपके पास हो गया दोस्तों, 6, 4S2, 3D, 10, ओके, और दोस्तों, यह आपके पास हो गया, 4P1, clear है अब यहाँ आपन देखना चाहें 49 में तो देखेगा 1s2, 2s2, 2p6 ठीक है और 3s2, 3p6 दोस्तों अगर किसी कोई ऐसा लग रहा है कि सर ये किस तरह से फिल के जाते हैं हमें electronic configuration लिखना नहीं आ रहा तो इसके लिए भी मैंने आप तक बहुत ही short में और एक पूरा दबंग 3 जो किस तरह से वहां conversation हुआ था तो वो जो है सारा जो है कि पूरी फिल्म जो आपके पास में story जो है वो मैंने एक तुम बिल्कु इस शोट में आपको बना के ट्रिक दे रखी आप लोग वह भी YouTube चैनल पर अवेलेबल है electronic configuration के लिए कि सुनो सुनो वहां पर है सुनाक्स सुनाक maximum electron की बात करें जो आपके पास maximum electron तो आपको पता है 2 electron आप लोग फिल कर सकते हैं S में P की अगर आपन बात करना चाहेंगे तो P में आप maximum 6 तक पाहुंच सकते हैं D के लिए अगर आपन बात करना चाहें D orbit में तो आप 10 electron तक ले सकते हैं और F की अगर आपन देखना चाहें दोस्तों तो आप यहां पर 14 element ले सकते हैं और देखिएगा N प्लस L रूल भी आप लोग जानते हैं और वो trick से आप देखना चाहें तो trick भी आप complete आपके पास में और देखिएगा दोस्तों यहां पर आपके पास में है 2P 3P 4P 5P 6P 7P इतना आपके पास में देखिएगा यहां आपके पास में दो तीन तरीकों से मैंने आपको दे रखा है जैसा आपको ठीक लगे आप वो ही देख सकते हैं उसमें इतना कोई typical नहीं है 5D 6D दोस्तों कुछ नहीं नहीं पड़ेगा उससे पहले ही यह चीज़ें क्या हो जाएगी complete हो जाएगी ओके इस तरह से आपने यहां पर 2S तो यह इस तरह से इस रो में आपको आना है यहां पर और यह देखिएगा यहां पर आपके पास में हो गया देन आप इस तरह से यह जो है आप इस तरह से आप बहुत ही easy way में दोस्तों आप लोग कर सकते हैं आपको दिया complete trick है आपके पास में तो देखिएगा यह जो है आपके पास configuration से related हो गया right clear है तो देखिए दोस्तों इसमें configuration से related जो आपने यहाँ पे देखा इसमें अगर मैं देखना बात करना चाहूं आपसे त 5s 2 okay then देखिएगा दोस्तों 4D और आपके पास में क्या होगा यह आपके पास हो गया 4D 10 और 5P 1 यह आपके पास में क्या हो गया complete 49 हो जाएगे देखिएगा इस तरह से 1s 2s 2p 3s यह आपके पास 3p 4s 3d 4p आपके पास में है यहाँ आपके पास 3d और आपके पास 4p 5s 4d 5p 6s इस तरह से आपको आना है complete ओके देखिएगा इसके regarding अगर देखना चाहेंगे आप तो 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 6 3p 6 4s 2 3d 10 4p 6 5s 2 4d 10 right clear है ओके और देखिए दोस्तों यहाँ पे यह आपका हो जाएगा 5p 1 तो 5p 6 ok यह आपके पास 5p 6 6s आजाएगा 4f होगा ok देखिए यहाँ आम कहेंगे 6s 2 ok then 6s के बाद आपका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे 6s तक आप लोग आगे फिर आपके पास 4f 5d आजाएगा तो यह आपके पास 4f होगा 14 5d होगा आपके पास में 10 then 6p ending में आपक net pair effect क्या होता दोस्तो देखिएगा यहाँ पे आप लोग valence cell में electron देखिएगा valence cell में कितने electron आपको नजर आ रहे हैं 2 electron नजर आ रहे हैं 2 या 3 तो देखिएगा यह जो है आपके पास में 2 plus 1 यहनी कि 3 electron आपको नजर आ रहे हैं यहाँ कि प्लस 3 oxidational state यहां रहेगा right क्योंक बोन्डिंग में एन ओर एस दुनों यहां पर पातिसिबेट कर रहेंं नोर हैं यहां पर आपके पास में थ करुए करेगा अर आपके आ dessas यहांपर आपके यह सेल अलग होगे यार यह देखो 12th class 12th class फिर आप कहेंगे सर एस और पी है न लेकिन 2 और 2 12th 12th यह math सही बायो है तो 12th class यह math सही बायो है तो 12th class 3 3 पास पास है न देखिए 4 आप कहेंगे सर 4 अरे हां रुकिए देखिए 4 और 3 देखिए आपके मन में जो भी फंट बेट चल रहा है वो मुझे पहले से पता है अल्रेडी देखिएगा आप लोग इधर आप तो केवल समझी फोर यहनी 12th class 3 11th में है अब जा नहीं पा रहे है वहाँ पर डर लग रहा है तो देखिएगा यही देखिएगा यह जो आपके पास में है यह जो आपका पेर है दोस्तों यह जो आपके पास में इलक्टून है वो इनवोल नहीं होंगे आपके पास वालेंसी के अंदर या बंडिंग में यह जो ह उपर वाले जो elements से इनकी oxidational state high हो जाती है, जो नीचे वाले जो आपके पास में oxidational, जो आपके elements से इनकी oxidational state क्या हो जाती है, low हो जाती है, तो अपन यहां कह सकते हैं, Ns electron जो हैं आपके पास में, यह do not या does not tack as in bonding, देखीगा दोस्तों यह जो आपके पास में है, यह bonding में यह आपके पास में देखीगा, यहां पर आपन बात करना चाहें, यह आपके पास पर bonding में participate नहीं करेंगे, ओके, तो यह जो आपके पास bonding में involved नहीं हो रहे हैं, यह जो effect है, इसको ही हम कहते हैं, inert pair effect bonding, ठीक है, इसी को ही हम क्या कहते हैं, दोस्तों, inert pair effect कहेंगे, clear होगे आपका, similarly देखीगा, यहां भी, यह जो है, n-1d, यह जो आपका inert pair effect है, यह किसके presence में हुआ, यह देखीगा, n-1d, जो orbit है, इनकी presence के कारण हुआ है, due to, यहापन कहा सकता है, due to, n-1d, orbits की presence के कारण, दोस्तों, होगा, देखीगा, यहाँ भी, आपके पास में, यह जो है, 1 ही है, 1 electron है, that is, यह भी आपका plus 1 होगा, यहाँ भी आपके पास में, देखीगा, दोस्तों, यहाँ भी आपके पास में, 1 electron है, last में, सबसाल में, तो यह plus 1 होगा, और दोस्तों, ध्यान रखना, यह जो आपके प प्लस वन है नीचे यही आपके पास more stable क्योंकि देखेगा यहां पे प्लस वन और प्लस थ्री है आपके पास में यह जो प्लस वन वैलेंसी यहां पर बात करूँ वन जो वैलेंसी यहां प्लस वन ऑक्सिदेशन स्टेट जो है यह more stable more stable oxidation state है oxidation state है क्योंकि इसको complete होने के लिए stable होने के लिए किवल वन ही इलेक्टोन चाहिए तो up to down अगर आपन देखना चाहें यहां पर तो यह stability जो है oxidation के factor में यह क्या होती है आपके पास में increase होती है तो दोस्तों यह जो inert pair जो आपके पास में inert form में जो आपके पास में यह रह ग यह पिर involve नहीं कर पाए यह भी bonding में involved नहीं हो पाया similarly 6s2 भी आपका bonding में involved नहीं हो पाया तो ns electron does not tag paris in bonding this effect is known as inert pair effect यह जो है पेर आपका inert form में that is दोस्तों यह आपका हो गया inert pair effect इसके क्या applications है यह मैं आपको next lecture में complete कर दूँँ क्योंकि अभी next वाल जो सर है आपकी जो किस देखें ना दोस्तों group 15 जिसके बारे में discuss कर रहते हम इस point पर group 15 से आपका जो chapter है यह 12th class में start हो का वह हम उस chapter पर आ जाएंगे दोस्तों यहां तक हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत थैंक्यू सबस्क्राइब करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube चानल साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी YouTube विडियोज की updated notifications सबसे पहले आपको मिलें Apex Classes Edutech सबस्क्राइब नाओ